बिस्मिल्ला रह्मान रहीम अस्सलाम अलेकुम डियर स्टूजन्स और वीवर्स आज की इस वीडियो में हम ग्राफिक टिजैनिक एक्सराइज नंबर 3 जो के बैच नंबर 6 से रिलेटिटिट है उसको हम साल्प करेंगे इसकी वीडियो डेट यानि आखरी तारीख 16 अमपरेज 2020 है और इसके भी टोटल मार्क 10 है तो प्राब्लम स्टेट्मिन्ट की तरह बढ़ना इस पहले है आप लोगों से छोटी दर्खास खासकर उन वीवर्स के लिए जो नहीं ने मेरे चैनल का विजट करें हैं करनली मेरे च आपने प्राब्लम स्टेट्मिन की तरह बढ़ते हैं क्या है हमारे पास कहने हैं विद दी हल्प अद्जस्मिन देट की मदल से आपने आपने प्राइलिंग ब्रश जो आपको मुफ्तिक किसम के टूल बता रहे हैं दो आपको एक इमिज दिये गया है उस पर आपने अपने करने हैं सपार्णूरी फीलिंग ब्रश का हिलिंग कर लिए पर्श तूल आपने पूरी आकड़ाइज का इंसे को परनी करनी है कहने जब आपकी सारी images final लोगे रीटेचेंग के बाद उसको और एजिएर को side by side रखते है आपने उसका screenshot लेना है और उसको वहाँ place करना है take screenshot of layer panels after editing the images कहते हैं जब आपकी रीटेचिंग और एडिटिंग इमिजी complete होजेगी और पैनल आपका बने का layers का उसका screenshot देना है और अपने solution file में paste करना है third task के आपका आपके पास to complete the hands-on exercise please use only the provided image करें जो आपको image भाये किये यह है आपने कर उसी को इसको complete करने के लिए कि इसको मैंने क्लिक करके पहली open कर चुका हूं यह वह अंसप्लैश प्री में जाईए तो आपने क्या करना है यहां से download 3 पे क्लिक करके आपके पास तीन किसम के साजीज है बसके चार किसम के small medium large optimal size तो आपने किसमाल वाले को select करना है और इस पे क्लिक करके इसको download करना है जो कि मैं already download कर चुका हूं तो उसके बाद आपने अपना photoshop का open करना है और उसके बाद आपने जहां यह picture download हुई है वहां से इसको copy करके अपने photoshop में place कर दिना है अब यह हमारे पास photoshop में image जो required है वो आ चुका करता है तो मैं क्या करता हूं इसकी control J करके इसकी copy करता हूं और इसका नाम रखता हूं क्या अभी मैं देखता हूं इस पे मैंने कौन से टूल इस्तमाल करना है इस पार्ट हीलिंग वाला मैं इस्तमाल करता हूं और इसके बाद देखता हूं क्या होता है इसको मैं लिखता हूं इसको इसको मैं जूम इन किया और प्रेस करके और जो वील है आपको मौसका उसको यूज करके तो अब अब यान से इसको थोड़ा सा इसका साइज बिला लें प्रेश का तो आप इसको जैसे जैसे देखें वो तो यहां आपका क्या हुआ? यहां से यह? स्पार्ट हिलिंग ब्रेश के जरी आपके जितने भी स्पार्ट से वो खतम हो गया अब हम दूसरा ब्रश इस्तमाल करते हैं उसके लिए भी हम क्या करता हूं मैं इसके क्लिक करता हूं और एडिस्लेक्ट है कंट्रोल यह दबाता हूं कंट्रोल यह और यह मारे पार से एक और कापी आगी है इसका मैं नाम लगता हूं हिलिंग ब्रश तो वापस तूल वाले पैनल पे जाके मैं क्लिक करके लिए प्रैश वाला तूल मैं क्लेक्ट करता हूं तो यहां से भी मैं इसको तो यहां से मैंने हिलिंग ब्रश जो स्लेक्ट किया मैं इसको यूथ करना शुरू करता हूं इसका साइज में थोड़ा ब्राद लेता हूं आपकी जो बरी ब्रैकर स्क्रीन आउस पे क्लिक करते हूए अब देखें मैं इसको अब वो कह रहा है कि आल्क से आप उसकी स्पेस प्लेस कर लें तो मैं इसको यहां से मैंने एक जगह से स्लेक्शन कर ले थी एरिया अब उसके मताबिक इसको मैं साइज थोड़ा चोटा कर लेता हूँ जूम इन करता हूँ ताके मैं इसको तो यह मेरी उससे हो गया अब मैं दुबारा क्या करता हूँ अब मैं स्पार्ट हीलिंग ब्रश पर आता हूँ उसकी लेयर पर और स्पार्ट हीलिंग को स्पार्ट करके मजीद इसको थोड़ा सा सरी करने की कोशिश करता हूँ तो यह हमारे पास स्पार्ट हो गया उसके बाद हम देखते हैं कि हमने कौन सा टूर्ट यूज करना है आपस अक्सेसाइज पर जाकर हमारा स्पार्ट हीलिंग ब्रश हो गया हमने पैच्ट तूर्ज यूज करना है तो फिर यूज करने के लिए हम दोबारा अपने फोटोशाप में जाते हैं और यहां से मैं पैच्ट तूर्ट करता हूं और इसको मैं यहां से select करता हूँ पैज बनाता हूं और इसको मैं यहां लेकर आता हूँ ताकर वह clear ओ जीए फिर मैं क्या करता हूँ यहां से यहां से मैंने पैज बनाया और यहां रखा ताकर वह यहां से वो उसका color उठा लें सोरी यह जो मैंने दुबारा काम किया इसको मैं तो मैं दुबारा healing पर जाता हूं healing brush पर और layer पर और इस control जे से मैं इसको नहीं layer पर create करता हूं और यहां इसका मैं नाम लिखता हूं patch tool तो और दुबारा patch tool पर जाकर मैं click करता हूं और यहां से मैं इसको मैं उठाके यहां रखा ताके वो सही होजे पर मैंने यहां से यह वाला portion उठाया उसको मैंने यहां रखा ताके वहां से color उठाके इस पर place कर दे और वो ठीक होजे है हमारा patch tool भी हो गया प्रेश्ट रोने के बाद हम देखें नेक्स हमारे पास tool कुन सा है blur and sharpen tool है तो हमने इसको मैं बाद में use करता हूं मैं पहले dodge पी चला जाता हूं dodge हमारे पास यह dodge tool है हमारे पास तो dodge tool actually आपकी surface होता है उसको थोड़ सा match कर रहा होता है जहां से आप यहां देखें आपके पास थोड़ा सा whiteness है और जो यह nose के side में इससे थोड़ा सा आपको dark care नदार है तो हमने इस पर काम करना है तो मैंने control T दबाया और इसको यूज करने से पहले मैं पैस टूल पर आता हूं लेयर पर और फिर control J दबाता हूं यह दो दफ़ा आगी है तो मैं इसको delete करता हूं और यहां लिखता हूं तो यहां मैंने कौन सा rule इस्तमाल करना है dodge tool तो यहां मैं लिखता हूं dodge tool तो dodge tool मैंने यहां राख लिया तो साथ ही मैं क्या करता हूं वो जो explorer है मेरा इसको मैं बहुत जादा काम करता हूं यानि मैं इसको 5% बे ले आता हूं अब यहां देखें मैं इसको थोर थोरा माल करता हूं तो यह देखें थोरा सा clear हो गया अब मैं यहां थोरा से इस्तमाल करता हूं इस portion को मैंने थोरा ठीक करना है तो मैं दुबारा कहां आता हूं patch tool की layer पर आता हूं और patch tool को मैं select करता हूं हूं select ही है तो मैं यहां से इसको तो यहां से मैं इसको select करता हूं और इसको ठाके मैं यहां रखता हूं ताके इसका बितर हो जाए फिर मैं control D से इसको cancel करता हूं इसको मैं यहां से उठाता हूं और इसको मैं यहां रखता हूं ताके यहां से भी इसकी adjustment हो जाए अब मैंने इसके वाइट करनी है आइस तो आइस पर जाकर काम करते हूं दूबारा डॉर्स टोर पर आता हूं और इसको मैंने खिलिक किया है बश्का साइच छोटा करते हूं मजीद इसको मैं जूमिन करते हूं ताके मैं इसी तरह मैं काम करता हूँ दूसरी इसका इसका इसकी में थोड़ा से ब्रा लेता हूँ ताकि अब देखें इसकी आँखें जादत वाइट हो रही है इसको दुबारा लेके आता हूँ तो दुबारा चुक्ता करता हूँ तो यहां से वाइट करने के लिए इसकी आएट है वीडियो थोड़ चीलें बीना होजे ब्रादा क्लारिटी की चेकर में तो बहुत तो आप देखें इसकी आंके काफी क्लियर हो गी है तो जहां से आप उसको दुबारा सेट करना चाहते हैं तो हम क्या करते हैं डॉच टूल पर जाके मैं इसकी कंट्रोल जैसे इसकी नहीं लेयर क्रियेट करते हूं इसका मैं लिखता हूं बर्न टूल इस आपोजिट आप डॉच टूल तो डॉच टूल पर जाता हूं मैं बर्न टूल मैंने क्रेक्ट किया इसका मैं साइच प्षोटा करता हूं यह जो मुझे थोरा सा तो यह अब मैं जूम आउट करके देखते हूं तो यह अब बेटर लाग रहा है तो उसके बाद हम जा कर देखते हैं हमने कौन कौन सी चीज़ें इस्तेमाल करनी है हमने Spot Healing Brush यूज़ कर लिया Healing Brush, Patch Tool, Dodge Tool, Burn Tool तो उसके बाद हमारे पास कौन सा Tool बच जाता है जी तक्रीबन सब हो गये Blood और Sharpen Tool हमारे पास रहा गया तो अब मैं इसको क्या करता हूं यहां से Control जे करके नहीं Copy लेता हूं इस पर मैं लिखता हूं Burn, Burn Tool तो मैंने कर लिया बारा देखते हैं क्या कह रहा है Blood, Blood और Sharpen Tool तो Blood Tool देखते हैं हमें काँ से मिलेगा यहां से नहीं यहां से मिलेगा तो यह हमारे पास पहला Blood Tool है तो हम देखते हैं इसमें क्या आता है तो Blood Tool है इसका साइज बढ़ाता हूं Blood Tool आपका इमिज में पीछे background पे Blood की कहते हैं तो देखे थो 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 उसका Blood बढ़ रहा है Blood के बाद हमने कौन से चेक करना है Sharpen Tool चेक करना है तो मैं इसके Ctrl-J प्रेस करूंगा और यहां लिखूंगा Sharpen Tool Sharpen Tool को मैंने Set करना है अब यहां से Sharpen Tool को Set कर लिया है जहां से ज़्यादा हो गया होगा तो मैं थोरा साइज बना लूँ तो यह मैं इसका थोरा सा Sharpen Tool के दरे इस पिक्टर को थोरा सा Sharp कर रहा हूँ आम थोरा साइज बनाता हूँ तो यह Sharpen Tool के दरे मैंने Sharpness थोड़ी सी पिक्टर की तेस की तो अपने Next Step की तरफ बढ़ते हैं कि इसमें हमने क्या करना है मैं Sharpen Tool यूज करूँ अपनी तुमाम लेयर पर तो मैं Sample All Layers के पिक्लिक करता हूँ और मैं इसको थोड़ा थोड़ा सा Sharp करता हूँ करके यह थोड़ा सा Effect दे Localize Effect तो इसके बाद तो हमारे पास Next की है जी हमने अब Adjustment Layer अप्लाई करनी है उसके बाद कैमरा फिल्टर हमने अप्लाई करना है तो मैं अब Adjustment Layer कहां अप्लाई करूँगा यहां ही अप्लाई करूँगा अपने Photoshop पे जाके तो यहां मैं जाए करता हूँ शार्पन टूप जो मैंने रखा हुआ है तो रखता हूँ कर्द बाद मैं अप्लाई करता हूँ कब तो मैं इसको यहां देखता हूँ कहां से मैं इसको यहां से मैं इसको लाज से मैं इसको और आशा तो इसकी ब्राइटनेस को मैं यह ठीए गया तो यह मेरा मैंने कर्ब्स को अजिस्मेंट नेर्ड में जो कर्ब्स का एक उप्शन है उसको यूज करके मैंने इसकी अजिस्मेंट की तो यह भी मेरे पास हो गया अब मैंने क्या करना इसको मैंने यहां से मिनिमाइस किया तो अब मैं जाता हूं करледना में शार्पन टूट पर आता हूं और अब इसको यहां यूज करते हम आप एक कैमरा गा फिल्टर शिप्ट प्लस कंट्रोल प्लस ए की जेरे भी इसकी कि कुछ जो भी आप सिमयाज करना चाहएं काण कर लें तो कलर भी पल्फराइल Sub情況 चाहते हैं कि वाइट अब फोलों इसमें से कुछわかंड तो यह मुझे फोलों अच्छा लगा दो Mr.Tain ने चाह500 अब कि यह कंट्राइब कि रही है एड़ो कि रही है एड़ो कि रही है कि रही है कि यह हमारे पास कंट्रीट होगा मेरे असाब से तो मैंने इसको कर दिया अब हमने इस इंडिटिड इमिज का और इस लेर पैनल का स्क्रिंग शाट जरना है तो इसके लिए मैं अपना टूल यूज करूंगा उसका नाम है spinning tool तो मैंने इसका यहां से मैंने cover किया और यहां से देखें सारी की सारी layers भी मैंने cover up कर ली इसको मैं save करता हूँ यहां लिखता हूँ एक्सेसाइज यहां complete होगी तो अभी मैं आपको थोड़ी देर के बाद अपनी final exercise वीदे जाओंगा यानि तुमाम screenshot जो थे real image और edited image जो है उनको एक जगा प्रेस करके आपको final briefing देने के लिए तो यह अप हमारे पस final solution है हमारी exercise का जिसमें आप देख सेंके task 1 क्या थी कि हमने real image और edited image मैंने तोनों एक जगा प्लेस किये उनका पर्क दिखाने के लिए और टाक्स 2 में क्या था हमने जो edited image और इसके साथ जो layer पैनल था उसका screenshot लेकर मैंने यहां प्लेस कर दिया और यह हमारी exercise यहां अक्ताम पर जीर हुई अम्मीद करतोंगा आपको यह सारी समझ में आई होगी कोई question या क्यूरी है तो आप कांडली मुझसे comment section में पूच सकते हैं या description में दिये के email पर send करके पूच सकते हैं अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो kindly like करें share करें और comment section में अपनी कीमती राए का हजार जूर करें thanks for watching assalamualaikum